दोस्तों Central University of South Bihar के एडमिशन 2022 के रिगार्डिंग जो है बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट लेकर के आया हूँ। अब फाइनली जो है सीयूईटी के रिजल्ट आने के बाद में जो है, जैसे कि मैंने आप सभी को नोटिफिकेशन शेयर किया था कि CUSB का जो है यहाँ पे रजिस्ट्रेशन का नोटिफिकेशन भी जो है शेयर कर दिया जाएगा थ्रू CUET स्कोर के बेसिस पे। तो यहाँ पे जो है Central University of South Bihar ने जो है यहाँ पे यूजी कोर्सेज के रजिस्ट्रेशन के लिए जो है यहाँ पे नोटिफिकेशन ऑलरेडी यहाँ पे शेयर कर दिया है। सिक्सटीन ऑफ जो है यहाँ पे सितंबर का नोटिफिकेशन यहाँ पे आप चेक कर सकते हो। सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हो admission notification for under graduate programs academic year के लिए जो है दिया हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हो it is notified for information of the candidates जो कि CUET में क्वालिफाई है यहाँ पे, जो कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी की तरफ से लिया गया था। एंड जो भी स्टूडेंट यहाँ पे अंडर ग्रेजुएट में जो है Central University of South Bihar किसी भी कोर्सेज को जो है चूज़ किए थे, वो Central University of South Bihar में जो है एडमिशन्स के लिए एलिजिबल है। तो जो भी स्टूडेंट इन सारे कोर्सेज के लिए अप्लाई किए थे, जिसमें सबसे पहला आपका है अब five year integrated B A L L B honours programme के लिए, देन फाइव ईयर जो है आपका integrated B A B Ed programme के लिए, एंड फोर ईयर जो है आपका यहाँ पे B S C B Ed programme के लिए जो है, जो भी स्टूडेंट्स इन तीनों यहाँ पे सब्जेक्ट्स के लिए अप्लाई किए थे, आप इसके लिए जो है यहाँ पे एलिजिबल हो। सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको कितना फ़ी देना पड़ेगा, फाइव हंड्रेड रुपीज़ लगेगा। ओके, जनरल के लिए इतना रुपीज़ लगेगा, कहाँ से कैसे रजिस्ट्रेशन करना वो भी बताऊंगा। सबसे पहले देख लो यहाँ पे दो सौ रुपीज़ लगेगा S T S C P W D category के लिए। last date कहाँ से कहाँ तक, सिक्सटीन से लेकर के जो है ट्वेंटी फाइव ऑफ सितंबर तक जो है आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। ओके, अब यहाँ पे रजिस्ट्रेशन वाले वेबसाइट पर जाने से पहले जो है फर्स्ट लिस्ट कब रिलीज़ किया जाएगा, सेकंड कब किया जाएगा एंड थर्ड कब किया जाएगा, उसके बारे में जो है मैं आपको जानकारी शेयर करता हूँ। सबसे पहले अगर आप यहाँ पे चेक करोगे तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो है 25 ऑफ जो है आपका सितंबर तक चलेगा एंड 28 ऑफ जो है आपका यहाँ पे सितंबर को फर्स्ट राउंड का जो यहाँ पे लिस्ट रिलीज कर दिया जाएगा। एंड उसके लिए जो फी डिपोजिशन करना होगा वो आप ट्वेंटी नाइन टू लेकर के जो है सिक्स यहाँ पे जो है अक्टूबर तक जो है आप कर सकते हो फर्स्ट राउंड के लिए। तो आपको इतने दिनों का समय दिया गया है, आप इतने दिन तक जो है आप फी पेमेंट यहाँ पे कर सकते हो। और दूसरा इंपॉर्टेंट क्या है, राउंड टू का जो है यहाँ पे सात यानी सेवन ऑफ अक्टूबर को जो है ओके आपका सेकेंड सिलेक्शन लिस्ट रिलीज़ किया जाएगा। इसमें अगर आप पेमेंट के बारे में बात करो तो एट से लेकर के जो है नाइन यहाँ पे जो है आप यहाँ पे कब नाइन्थ अक्टूबर तक जो है पेमेंट कर सकते हो। एंड थर्ड जो एडमिशन लिस्ट आएगा आपका वो आपका यहाँ पे कब आएगा, इलेवन ऑफ अक्टूबर को रिलीज़ किया जाएगा एंड ट्वेल्व से लेकर फोर्टीन ऑफ अक्टूबर तक जो है पेमेंट कर सकते हो। एंड यहाँ पे जो है लास्ट में क्या है, final list for all students के लिए यहाँ पे जो भी स्टूडेंट्स को फर्दर सिलेक्शन किया जाएगा ओके यहाँ पे सेवनटीन अक्टूबर तक जो है आप कर सकते हो। तो ये इंपॉर्टेंट अपडेट यहाँ पे है। ओके, अब किस तरीके से रजिस्ट्रेशन करना है उसके लिए चलते चलते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो गाइज जो भी यहाँ पे लिंक दिया हुआ था नोटिफिकेशन में, उस लिंक पर अगर आप क्लिक करोगे तो आप जो है इस वेबसाइट पर चले जाओगे Central University of South Bihar के पोर्टल पे। सबसे पहले यहाँ पे आप चेक करोगे ओके जो भी आपका पासवर्ड था यहाँ पे, उससे पहले यहाँ पे आपको क्या करना है, न्यू रजिस्ट्रेशन करना होगा। न्यू रजिस्ट्रेशन पे जाना है। ओके, न्यू रजिस्ट्रेशन पे जैसे आप क्लिक करोगे तो आपको जो है कुछ इस तरीके से जो है सिलेक्शन करने के लिए जो है ऑप्शन दिया जाएगा। सबसे पहले जो है आपको यहाँ पे प्रोग्राम सिलेक्ट करना है, यहाँ पे चेक कर सकते हो।
बी ए यहाँ पे फाइव ईयर प्रोग्राम के लिए दिया हुआ है एंड यहाँ पे जो है bsc Bed का जो भी प्रोग्राम दिया हुआ है उन प्रोग्राम्स को जो है आपको यहाँ पे सिलेक्शन करना है। ओके, जैसे प्रोग्राम सिलेक्ट कर लोगे उसके बाद में जो है आपका आईडी यहाँ पे जो भी आईडी कार्ड में नेम है एंड उसके बाद में जो है आपको एनरोलमेंट नंबर के साथ में जो है मोड ऑफ रजिस्ट्रेशन किसमें कर रहे हो, एग्जामिनेशन नंबर या फिर मोड ऑफ यहाँ पे इसके बेसिस पे करना है। देन आपको यहाँ पे अपना एनरोलमेंट नंबर डालना है, जो भी चीज़ें होंगी। देन उसके बाद में डायरेक्टली आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है। तो इस तरीके से जो है आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना है। तो जो भी एस्पिरेंट्स यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना चाहते हो आप इस वेबसाइट पर जाकर के जो है तुरंत रजिस्ट्रेशन कर सकते हो अगर आपको मेरिट लिस्ट में आना है तो। ओके, तो ये इंपॉर्टेंट अपडेट आप सभी के लिए लेकर के आया था। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट के अपडेट्स आपसे नेक्स्ट की वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स।